Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. In this episode we are going to discuss about class 10th SST Social Science worksheet number 68. आज की इस Worksheet में हमारा चैप्टर रहेगा rise of nationalism in Europe, यानी हिस्ट्री का पहला chapter. History is the very important part of social science. अगर हमें अच्छा स्कोर करना होता है तो उसका मतलब है हमें हिस्ट्री पर फोकस करना होगा। जिसकी हिस्ट्री अच्छी होगी it means he और she is going to score very well in the social science. बहुत आसानी से हम अच्छा स्कोर कर पाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर आती है कि हम हिस्ट्री या Geography, इकोनॉमिक्स, पोल साइंस को हम एक ही तरीके से पढ़ते हैं, जबकि सभी सब्जेक्ट को इनको पढ़ने का कंसेप्ट है, जो थ्योरी होगी वो एक अलग-अलग मेथड को हमें अडॉप्ट करना होता है। मैंने इसी को लेकर के आपकी पूरी टेंथ क्लास के सभी चैप्टर्स के वीडियो ऑलरेडी बना दिए हैं, पब्लिश कर दिए हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप उन वीडियो को देखिए और उसके बाद आपका कंसेप्ट है ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा, आपके लिए क्लेम नहीं करना पड़ेगा, कंसेप्ट को समझना काफ़ी आसान होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस Worksheet की। As it is visible on your screen, this is our worksheet number 68, subject SST Social Science, in which history chapter number 1 rise of nationalism in Europe we are going to revise. इसको हम रिवाइज करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। And date 22nd of December 2020. In this worksheet 10 very short answer type questions are given. काफ़ी आसान इजी क्वेश्चन है एंड ये नहीं कह सकते कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, but some questions are really important one. पहला जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है, which treaty was signed to bring about an uh, bring about an end of the changes brought about by the Napoleon Wars. Napoleon Wars यानी कि नेपोलियन ने जितने भी युद्ध लड़े थे उनके बाद काफ़ी सारा चेंज आ चुका था यूरोप में। उन चेंजेस को अंडू करने के लिए, वापस उनको ठीक करने के लिए एक संधि होती है, एक ट्रीटी होती है, उसका नाम बताना हमें। So it was Vienna treaty and it was held in 1815। 1815 में वियना ट्रीटी होती है, जिसको हम वियना कांग्रेस के नाम से भी जानते हैं। Next question, second question, that is very important one. When France sneezes, rest of the Europe catches cold. जब फ्रांस छींकता है तो पूरी यूरोप को जुकाम हो जाता है। Who said this statement? ये किसने कहा था, ये हमें बताना है। It was said by chancellor of Austria Metternich ने ऐसा कहा था। Metternich at that time was the most powerful person of Europe. Europe के सबसे पावरफुल पर्सन में से एक थे उस वक्त। Third question.
Which treaty recognised Greece as an independent nation? हमें बताना है कि कौन सी ट्रीटी थी जिसके बाद ग्रीस को as an independent nation recognise किया गया था। So the treaty of Constantinople, the treaty of Constantinople of 1832 recognised Greece as an independent nation. यानी कि कौन सी ट्रीटी थी? कॉन्स्टेंटिनोपल। अब ये कॉन्स्टेंटिनोपल क्या है? कॉन्स्टेंटिनोपल को हिंदी में बोलते हैं कुस्तुनतुनिया। ये तुर्की का, टर्की का एक शहर है जिसको आजकल हम इस्तांबुल के नाम से जानते हैं। Okay, so after the treaty of Constantinople of 1832 the Greece was recognised as an independent nation, यानी कि आज़ादी की उसकी स्वतंत्रता को मान्यता मिल जाती है। फोर्थ क्वेश्चन जो दिया गया है, स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स, हमें बताना कि ये सही या गलत। Garibaldi formed the red shirt army called the uh, of volunteers. Garibaldi formed the red shirt army of volunteers. ये हमें बताना कि this statement is true और फॉल्स, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है। गैरीबाल्डी कौन थे? Garibaldi was a revolutionary of Italy, Italy के रेवोल्यूशनरी थे ये। Next question fifth one, fifth one दिया गया, हमें क्वेश्चन को पहले समझना है। In the question given below two statements are marked as the assertion and the reason. यहाँ पे दो स्टेटमेंट दी गई है, एसर्शन जो संकल्पना जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, एंड रीजन दिया गया, उसका कारण दिया गया। हमें read the statements and choose the correct option, इनको समझना और उसके बाद करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। तो दोनों एसर्शन यानी इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें बेहद ज़रूरी होता है कि हम दोनों स्टेटमेंट को अच्छे से समझें और दोनों को अलग अलग ये डिसाइड करें कि ये सही या गलत है, उसके बाद हम जाएं ऑप्शन के ऊपर। तो यहाँ पे पहले हम समझते हैं एसर्शन को। After 1848 nationalism in Europe moved away from the from its association with democracy and revolution in Europe. तो ऐसा हमने एनसीईआरटी में पढ़ चुके हैं, तो ये ट्रू है स्टेटमेंट पहला। सेकंड है रीजन दिया गया, रीजन आर दिया गया, nationalist feeling were wide spread among the middle class families. तो ये भी ट्रू है क्योंकि उसके बाद नेशनलिस्ट फीलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा फैल जाती है। ओके, तो यहाँ पे दोनों सही है और दोनों में से अगर हम दूर जाने का कारण ये था कि नेशनलिज्म है, that feeling become quite strong, जो नेशनलिस्ट जो सेंटिमेंट्स थे वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं मिडिल क्लास में, इसलिए वो रेवोल्यूशन से और डेमोक्रेसी से दूर चले जाते हैं। तो ये दोनों सही भी है, both the statements are correct and R is the correct explanation of A, यानी कि आर है वो स्टेटमेंट की करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। So we can say that, हम ये कह सकते हैं कि हमारा ऑप्शन कौन सा रहेगा, ए रहेगा। Both A and R are correct and R is the correct explanation of A.
नेक्स्ट क्वेश्चन है sixth one, write the sentence by correcting the underlined words. Underline word है उसको करेक्ट करने के बाद हमें इसको रीराइट करना है। Okay, Cavour is considered as the Bismarck of Germany. अब आप बोलोगे कि सर जर्मनी को आपने अंडरलाइन किया है, but it is underlined Cavour, जो आपकी Worksheet में कावूर को अंडरलाइन किया गया तो बाय मिस्टेक है वहाँ पर जो टाइपिंग एरर किया गया इसके कारण कावूर को अंडरलाइन किया गया, तो यहाँ पे जर्मनी होना चाहिए था करेक्ट। ओके, तो हमारा करेक्ट सेंटेंस बनेगा Cavour is considered as the Bismarck of Italy. Okay, क्योंकि बिस्मार्क तो ऑलरेडी जर्मनी से था, जर्मनी के थे, तो आमतौर पे कावूर है, he is compared with the Bismarck, so Cavour is considered as the Bismarck of Italy, that is the right statement. Now let's move to the seventh question, find the correct match. Four statements और हमें दी गई है और उनमें से D is the correct match. Metternich was from Austria, he was the chancellor of Austria. Now let's move to the eighth question, which of the following statements is not related to the unification of Italy. इनमें से डी हमारा आंसर रहेगा। Otto von Bismarck was the architect of the unification of Italy. ये स्टेटमेंट इटली के यूनिफिकेशन से रिलेटेड नहीं है, because Otto von Bismarck was the architect of the unification of Germany, not of Italy. Italy से रिलेटेड नहीं था Otto von Bismarck. Ninth question है आइडेंटिफाई दिस इमेज। हमें एक इमेज दी गई है, हमने पूरे चैप्टर में पढ़ा है जर्मेनिया के बारे में। जर्मेनिया कौन थी? Germania was the allegory figure of Germany. जैसे हम इंडिया में भारत माता की तस्वीर की बात करते हैं, in the same way Germania belong to Germany. So the picture given is of Germania, a German metaphor और जर्मन एलेगरी। टेंथ क्वेश्चन है, this one is the last question of this worksheet, fill in the blanks. हमें एक सेंटेंस दिया गया, dash adopted the policy of blood and iron for the unification of Germany. तो यहाँ पर रहेगा बिस्मार्क। बिस्मार्क ने ब्लड एंड आयरन पॉलिसी को अडॉप्ट किया था for the unification of Germany, and the German unification was finally completed in 1871. That's all in this worksheet. उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आई होगी, आपकी स्टडी भी बेहतर तरीके से चल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.